प्रसिद्ध उद्योगपती रटन टाटा का देहा वसान हो गया है 86 साल की उम्र में रटन टाटा ने मुंबई के ब्रीच के अंडी अस्पिताल में आखरी सास ली रटन टाटा का दुनिया से जाना भारत के लिए एक बहुत बड़ी शती है रटन टाटा भले ही अब इस दुनिया में नहीं है लेकिन उनके किस से आज भी चर्चा में है बिहार के सियम रह चुके लालू प्रिसाद यादव और रटन टाटा का एक ऐसा ही किस्सा है ये बात 1993 की है जो बिहार और जारखंड मिलकर एक संयुक्त राज्य थे इस दौरान बिहार के मुख्यमंत्री लालू प्रिसाद यादव थे लालू प्रिसाद यादव की बेटी मीशा भारती ने मेडिकल एंट्रेंस की परिक्षादी थी कंपुटीशन में फेल होने के कारण उनका एड्मीशन नहीं हो पाया तब उनका एड्मीशन जमशेद पूर महात्मा गांधी मेडिकल कॉलेज में टाटा कंपनी के कोटे से हुआ था रिपोर्ट के मुताबक इसमें कहीं न कहीं रतन टाटा की भूमी का रही थी लालु यादव की एक और बेटी रुखनी आचार के MGM कॉलेज में अड्मीशन पर विवाद हुआ था सुरक्षा का हवाला देते हुए मीशा भारती का ट्रांसफर बाद में पटना के मेडिकल कॉलेज में कर दिया गया उस समय रावडी देवी बिहार की मुख्य मंत्री थी तब मीशा भारती के PMCH में ट्रांसफर होने के बाद विवाद खड़ा हो गया था आरोप लगा था कि सरकार के प्रभाव में ये ट्रांसफर किया गया है मीशा भारती बिना कंपेटीशन पास किये ही बिहार के सबसे बड़े मेडिकल कॉलेज में डॉक्टरी पढ़ने लगी थी किसमा भारती कॉलेजिए विवा होने लगा हो रोगा है लगा है लगा है झाल झाल